घमंड ज्ञान को खा जाता है और अज्ञानता परिवार को बर्बाद कर देती है। ऐसा ही कुछ आज की कहानी में आपको देखने को मिलेगा। एक लड़की जिसकी उम्र 35 साल है, वो एक शादी समारोह में जाती है। वहाँ पर एक और व्यक्ति आया था, वह भी खाना खाता है और वह लड़की भी खाना खा रही थी। जैसे ही वह लड़की उस व्यक्ति को देखती है तो फूट फूट कर रोने लगती है। इधर जो व्यक्ति था वह उस लड़की की तरफ ध्यान नहीं देता है। आखिर कौन था वह व्यक्ति जिसको देखकर वह लड़की फूट फूट कर रोने लगी? क्या कहानी थी? पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीतू सौरभ और आप लोग देख रहे हो Brain Demand चैनल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज की जो घटना है यह है uttar pradesh के जालौन की। uttar pradesh के जालौन में एक अवनीश नाम का लड़का रहा करता है। उसके घर में उसकी माँ, बाप, भाई, बहन, पूरा भरा पूरा परिवार है और अवनीश के पास काफ़ी अच्छी खासी प्रॉपर्टी है, तो यहाँ पर उनको कोई पैसों की कैसी भी दिक्कत नहीं है। जो अवनीश है वो शादी के योग्य हो चुका है। तभी एक दिन अवनीश के घर पर एक कार्ड आता है। रिश्तेदारी में कोई शादी थी तो उस शादी के लिए उनके घर पे कार्ड आता है। तो घर वाले अवनीश को कहते हैं कि बेटा तू ऐसा कर, तू वहाँ पर शादी है और वहाँ पर चला जा। पहले तो अवनीश थोड़ा मना करता है घर वालों से कि मुझे नहीं जाना। फिर घर वाले एक बार और कहते हैं उससे तो वो मान जाता है और उस शादी समारोह के लिए सज धज कर निकल जाता है। शादी समारोह के अंदर जाता है, वहाँ पर खाना पीना चल रहा था, म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ था, सभी लोग एंजॉय कर रहे थे तरह तरह से। और शादी के अंदर काफ़ी सारे लोग थे, भीड़ भाड़ थी। दुल्हन भी अच्छी तरह से तैयार होकर आई थी और दूल्हा भी अच्छी तरह से तैयार होकर आता है और शादी समारोह का काम चल रहा था। तभी अवनीश देखता है कि जो दुल्हन है उसके साइड में एक लड़की खड़ी हुई है और वह लड़की बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। अवनीश उसको एक बार देखकर देखता ही रह जाता है। वो लड़की अवनीश को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। अवनीश उसे मन ही मन चाहने लगा है। अब दोस्तों जो शादी समारोह है वो कंप्लीट हो जाता है। वो लड़की दुल्हन के साथ ही वापस चली जाती है। अवनीश इधर अपने घर आ जाता है, लेकिन अवनीश के दिमाग से उस लड़की का ख्याल जा ही नहीं रहा था। तो अवनीश अपने घर वालों से बात करता है, उनको बताता है कि मैंने इस शादी में ऐसे ऐसे एक लड़की देखी है। उसके बाद शादी की एल्बम आती है और एल्बम के अंदर फ़ोटो होते हैं, जिन फ़ोटो के अंदर वो लड़की अवनीश को दिख जाती है। वो उस फोटो को अपने घर वालों को दिखाता है कि ये लड़की है जिसको मैं पसंद करता हूँ और मैं शादी करूँगा तो इसी से करूँगा। अब घर वाले उस लड़की को देखते हैं तो उन्हीं की रिश्तेदारी में से वो लड़की थी, यानी कि जान पहचान वाली थी, दूर का रिश्ता भले ही था, लेकिन वो लोग उस लड़की को जानते थे कि भाई ये किसकी लड़की है। उसके घर वाले जाकर उस लड़की के घर वालों से बात करते हैं। लड़की के घर वाले देखते हैं कि भाई अवनीश के पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी है, पैसों की कोई भी दिक्कत नहीं है, तो वो लोग एग्री कर देते हैं शादी के लिए।
जैसे ये बात लड़की को पता चलती है तो वो अपने घर वालों से इनकार करती है और कहती है कि मैं उस लड़के से शादी नहीं करूंगी, वो तो देखने में खूबसूरत भी नहीं है, मैं भला उससे शादी क्यों करूंगी। लेकिन अरेंज मैरिज ऐसी होती है दोस्तों, घर वालों का जहाँ पर बोल दे तो वहाँ पर शादी करनी पड़ती है। गांव के अंदर मोस्टली ये माहौल देखने को मिलता है। अब लड़की की शादी करा दी जाती है, धूमधाम से दोनों की शादी होती है, सामान का लेन देन भी होता है और सभी लोग हंसी खुशी इस शादी को एंजॉय करते हैं। शादी होने के बाद जो लड़की है वो अवनीश के घर आ जाती है दुल्हन बनकर। लड़की का नाम था जानवी। अब जानवी दुल्हन बनकर अपने पति के घर आई थी, लेकिन उसके अंदर घमंड था अपनी खूबसूरती का। वो अपने पति को अपने सामने कुछ भी नहीं समझती थी और इस बात की खबर अवनीश को भी लग जाती है। कहीं ना कहीं से उसको पता चल जाता है कि जो उसकी पत्नी है उसने स्टार्टिंग में इस रिश्ते के लिए मना कर दिया था। लेकिन अवनीश बहुत ही धैर्यवान, बहुत ही समझदार लड़का है। वो इस बात को छुपा लेता है और किसी को जाहिर नहीं होने देता। शादी हो जाती है, जो अवनीश की दुल्हन है जानवी, वो घर आती है। अब जैसे ही अवनीश और जानवी की मुलाकात होती है तो जानवी साफ साफ अवनीश को बता देती है कि ये शादी मैंने अपनी मर्जी से नहीं की है, वो तो घर वालों का प्रेशर था तो मैंने ये शादी कर ली, वरना तुम कहाँ और मैं कहाँ। ये बात जानवी अवनीश के मुंह पर ही कह देती है। लेकिन अब अवनीश करे भी तो क्या करे, क्योंकि उसने इस लड़की को पसंद किया था और अपने घर वालों को बताया था कि मुझे इसी लड़की से शादी करनी है, वरना मैं किसी और लड़की से शादी नहीं करूंगा। अब यहाँ अवनीश चुपचाप रह जाता है, किसी को कुछ भी नहीं बताता और इस रिश्ते को आगे बढ़ाता है। धीरे धीरे टाइम बीतता है और टाइम के साथ जानवी का घमंड भी बढ़ने लगता है। घमंड के चक्कर में उसे ज्ञात नहीं रहता कि वो कहाँ पर है और कौन सी बात उसे कहनी है, कौन सी बात नहीं कहनी। वो इधर उधर की कई ऐसी बातें कर जाया करती जो बात उसको वहाँ पे नहीं करनी होती। ससुराल के अंदर लड़की को एक अलग तरीके से रहना पड़ता है, भले ही वो अपने मायके में किसी तरह से भी रही हो। अरेंज मैरिज का यही प्रावधान होता है दोस्तों। अब जानवी कई तरह की गलतियां किया करती, लेकिन जो अवनीश था वो उसकी गलतियों पर पर्दा डाल दिया करता, उसे माफ़ कर दिया करता, सोचता कि चलो कोई बात नहीं, मैंने इसे पसंद किया है, कुछ दिनों में ये भी मुझे पसंद कर लेगी और हमारा घर अच्छी तरह से बस जाएगा। इसी सोच के साथ अवनीश जीता रहता है, उसकी गलतियों को माफ़ करता रहता है। धीरे धीरे करके एक साल गुजर जाता है और जैसे ही एक साल गुजरता है तो अब जानवी को एक लड़की होती है। अब लड़की होने से अवनीश बड़ा ही खुश है कि भाई घर के अंदर एक सदस्य बढ़ गया। ऐसे धीरे धीरे करते और दिन बीतते हैं। जानवी है जो बदतमीज हो चुकी है, वो बात बात पर अवनीश को ताने दिया करती, उसके घर वालों से मुंह जोड़ी किया करती, लेकिन अवनीश सब कुछ सह रहा था। अब ऐसा ही करते करते तीन साल बीत जाते हैं और अवनीश को एक और लड़की हो जाती है, यानी कि जानवी की अब दो लड़की हो चुकी थी।
अब जानवी किसी बात को लेकर अवनीश से बहुत ज़्यादा झगड़ा कर देती है और झगड़ा करने के बाद वह अपनी छोटी वाली लड़की को लेकर कोर्ट में जाकर तलाक का केस दर्ज करा देती है। अपने मायके चली जाती है, वहाँ से केस को लड़ने लगती है। अवनीश जब ये चीज़ देखता है तो उसे बड़ा ही पछतावा होता है। वो सोचता है कि मैंने किसको अपना दिल दिया और किसके ऊपर तीन साल तक इस तरह से काटे, उसकी हर बात को माफ़ किया, लेकिन उसने तब भी मुझ पे तलाक का केस डाल दिया। इसके बाद दोस्तों केस चलता रहता है और धीरे धीरे उन दोनों का तलाक हो जाता है। अवनीश अपने घर रहने लगता है, जानवी अपने घर रहने लगती है। अब जो अवनीश है वो दूसरी शादी कर लेता है, क्योंकि उसे पछतावा था। उसने सोचा था कि भाई ये सुधर जाएगी, लेकिन वो नहीं सुधरी, तो अपने जीवन यापन करने के लिए वो दूसरी शादी कर लेता है। और दूसरी शादी से जो उसकी पत्नी होती है वो अवनीश को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती है, बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है, उसकी हर बात का मान रखती है। साथ ही साथ उसे पता चलता है कि इसकी जो पहली पत्नी थी उसको इसने पसंद किया था और उसने घमंड के कारण इसे तलाक दे दिया। इसकी पहली पत्नी से दो लड़कियां हैं, एक तो उसी के पास जो अवनीश के पास रहा करती थी, बड़ी वाली लड़की, और छोटी वाली लड़की उसकी पत्नी के पास रहा करती है। इसी तरह से दिन बीत रहे थे, लगभग 12 साल बीत जाते हैं। 12 साल बाद एक और शादी समारोह होता है उनकी रिश्तेदारियों में, और उस शादी समारोह में अवनीश अपनी पत्नी के साथ और तीनों बच्चों के साथ, एक लड़की थी जो पहली वाली बीवी से थी और दो लड़के थे जो दूसरी बीवी से हुए थे, उनके साथ उस शादी को अटेंड करने के लिए जाता है। वहाँ जाकर देखता है सभी लोग एंजॉय कर रहे हैं, म्यूजिक सिस्टम बजा हुआ है, दावत चल रही है, कुछ लोग खाना खा रहे हैं, कुछ लोग डांस कर रहे हैं, कुछ लोग बैठकर बातें कर रहे हैं। इस तरह का माहौल वहाँ पर चारों तरफ था, लाइटिंग की व्यवस्था अच्छी थी। तभी अवनीश भी जाकर एक प्लेट उठाता है और जो टेबल पर खाना लगा हुआ था उसमें से थोड़ा-थोड़ा खाना डालकर एक जगह खड़ा होकर खाना खाने लगता है। उसी शादी समारोह के अंदर एक लड़की होती है जिसकी उम्र 35 साल है। वो अवनीश की तरफ देखती है और देखकर अवनीश को उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। वह भी प्लेट के अंदर खाना खा रही थी, लेकिन प्लेट का जो खाना है वो प्लेट में रह जाता है और उसके मुंह का खाना मुंह में रह जाता है और वो जोर-जोर से फूट-फूट कर रोने लगती है अवनीश को देखकर। वो लड़की थी उसकी पहली पत्नी जानवी, जो कि 12 साल बाद अपने पति को देखती है। अवनीश जो कि उस पर अभी गौर नहीं कर रहा था, वो अपने खाने पर गौर दे रहा था और जानवी उसे देखकर रोए जा रही थी। जैसे ही सभी लोग उसकी तरफ देखते हैं अवनीश की तरफ, तो अवनीश देखता है कि आखिर चक्कर क्या है, ये सभी लोग मेरी तरफ क्यों देख रहे हैं। तो वो देखता है कि उसके सामने जानवी खड़ी थी जो उसे देखकर रोने लगी थी। जानवी की हालत पहले से और ज़्यादा बदतर हो चुकी थी। पहले वो हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त रहा करती, लेकिन इस समय उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। वो कांटे की तरह पतली हो चुकी थी और देखने से लगता था कि इसको कोई बीमारी है और बीमारी के चलते काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है।
अवनीश अपनी पुरानी पत्नी को देखता है और देखते ही वो भी थोड़ा सा भावुक हो जाता है। उसको वो पुराने बीते पल याद आ जाते हैं जिस टाइम पे उन दोनों की शादी हुई थी और वो लोग एक साथ रहा करते थे। भले ही थोड़े ही सही, लेकिन कुछ टाइम उन्होंने खुशी का एक दूसरे के साथ बिताया था, तो वो पल उन दोनों को याद आ जाते हैं और दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अब शादी के अंदर जो लोग आए थे उनमें से कुछ लोग जानते थे कि भाई इन दोनों का तलाक हुआ था और आज ये 12 साल बाद एक दूसरे के सामने खड़े हुए हैं और इसी वजह से फूट फूट कर रो रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको पता ही नहीं था कि आखिर ये हो क्या रहा है। अब इसके बाद अवनीश दो चेयर लेता है और उनको बिछाता है और जानवी के तरफ इशारा करता है। जानवी रोती हुई आकर उस कुर्सी पर बैठ जाती है। दोनों एक दूसरे के साथ बैठे हुए थे और दोनों की आंखों से आंसू छलक रहे थे। अब दोस्तों अवनीश जानवी से पूछता है कि सुनाओ जानवी, कैसी हो, क्या हाल है तुम्हारे? देखने में लग रहा है कि तुम्हें कोई बीमारी हो चुकी है, तुम बहुत ही ज़्यादा दुबली पतली हो चुकी हो। इधर जो जानवी है वो कहती है मेरी छोड़ो, तुम सुनाओ तुम्हारे क्या हाल हैं। तो अवनीश बताता है कि मेरी तो शादी हो चुकी है और दूसरी बीवी से मुझे दो लड़के हैं, और कहता है कि तुम बताओ तुमने शादी की या नहीं की। जानवी कहती है कि नहीं, मैंने शादी नहीं की। अब उसी क्षण अवनीश बोलता है क्या तुम्हारा घमंड टूटा या अब भी उतनी ही घमंडी हो? इस चीज़ को सुनने के बाद जो जानवी है वो और ज़ोर से रोने लगती है और कहती है कि अवनीश मुझे माफ़ कर दो, मुझसे जो भी हुआ मेरी गलती थी, मेरी भूल लगा लो या मेरी अज्ञानता थी। मैं अब पहले सी नहीं रही हूँ, मुझे पता चल गया है कि अपने घर को उजाड़ने के बाद कोई भी सुखी नहीं रह सकता और जो चीज़ मैंने बखूबी झेली है। तभी अवनीश कहता है कि आखिर हुआ क्या है तुम्हें, तुम तो पहले इतना घमंड करती थी अपनी खूबसूरती का और आज ऐसा क्या हुआ जो तुम इस बात को कह रही हो। जानवी कहती है कि मैं उस समय किसी और लड़के से प्यार करती थी, उसी वजह से मैंने तुम्हें तलाक दिया था, लेकिन बाद में उस लड़के ने भी अपना रंग दिखाया और मुझे पता चल गया कि सच्चा प्यार करने वाला कैसा होता है। अवनीश मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है और मैंने अब तक शादी नहीं की है, मुझे अपने साथ ले चलो और मैं अब तुम्हारे साथ ही रहूँगी। इधर जो अवनीश है वो कहता है कि नहीं नहीं, अब ऐसा नहीं हो सकता, अब मेरी दूसरी शादी हो चुकी है और मेरी पत्नी मुझे बहुत सारा प्यार करती है, मेरी हर बात को समझती है और दो बच्चे भी हैं, मैं ऐसे नहीं कर सकता। लेकिन जानवी ज़ोर ज़ोर से रोकर उससे माफ़ी मांगती है। तो अवनीश कहता है कि चलो कोई बात नहीं, मैं एक बार अपनी पत्नी से पूछूंगा, अगर वो राज़ी हो जाती है तो मैं तुम्हें अपने पास रख लूँगा। ऐसा कहकर अवनीश वहाँ से चल देता है। शादी समारोह ख़त्म होता है, वो अपने घर जाता है। घर जाकर एक कमरे में अपनी पत्नी के साथ बैठता है और उससे कहता है कि शादी में आपने देखा ही होगा क्या हुआ था। तो उसकी पत्नी भी उसकी हर बात को समझती है, वो कहती है हाँ हाँ मैंने देखा था, वही थी तुम्हारी पहली पत्नी।
तो अब यहाँ पर अवनीश कहता है कि उसने मुझसे कहा है कि मुझे अपने साथ ले चलो, अब तुम बताओ इसमें मैं क्या करूँ। तभी उसकी पत्नी बोल उठती है, कहती है कि मुझे इससे कोई परेशानी नहीं है, तुम चाहो तो उसे भी हमारे साथ रख सकते हो, वो मेरी बहन की तरह है, हम दोनों बहन मिलकर एक साथ रहेंगे और तुम्हारी जो बिछड़ी हुई बेटी है वो भी तुम्हारे पास आ जाएगी, उसने भी अपने पापा का अब तक चेहरा नहीं देखा होगा और वो तुमसे मिलकर बड़ी ही खुश होगी। इस बात को सुनने के बाद जो अवनीश है उसकी आंखों में थोड़े से आंसू आ जाते हैं और वो अपनी दूसरी पत्नी को गले लगा लेता है और कहता है कि तुम औरत नहीं, तुम देवी हो, तुमने मुझे इतना समझा और मेरे हर बात का ख्याल रखा, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। और ऐसा कहकर वो अपने फ़ोन से फ़ोन करता है अपनी पहली पत्नी को और कहता है कि मेरी पत्नी तुम्हें हमारे साथ रखने के लिए राज़ी है, तो तुम तैयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ। उसके बाद अवनीश गाड़ी लेकर जाता है अपनी पहली पत्नी के घर पे और उसे गाड़ी में अपने साथ बिठाकर ले आता है। पूरा परिवार एक साथ हंसी खुशी रहा करता है और यहाँ पर घमंड टूटने के बाद उस लड़की का दोबारा से घर बस जाता है। वो अपने पति के साथ उस घर में अब हंसी खुशी रहा करती है। तो दोस्तों ये थी कहानी जहाँ पर घमंड के कारण एक घर टूटा और टूटने के बाद जब उसका घमंड टूटा तो वह घर दोबारा से बस गया। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।